English से रिलेटेड सभी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें फॉर मोर Information.
नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं the portrait of lady, जो नया सिलेबस आपका इलेवेंथ का आया है प्रोज में लेसन वन, उसके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर को हम देखने जा रहे हैं। आपका जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर होगा वो आपको याद होना चाहिए, वो कम से कम तीस वर्ड मिनिमम होना चाहिए। लिखा है how did the narrator's grandfather appear in the portrait. जो पोर्ट्रेट मतलब यहाँ बात हो रही तस्वीर, तो उस तस्वीर में जो ग्रैंडफादर थे किसके, नरेटर। नरेटर मतलब होता है जो नरेट करता है, जो बताता है, अर्थात राइटर। तो राइटर के जो दादाजी हैं वो कैसा प्रतीत हो रहे हैं, अपीयर मतलब था प्रतीत होना, कैसा प्रतीत हो रहे हैं उस चित्र में, इसका आंसर हो सकता है। ये देखिए मैंने लिखा ऊपर हेडिंग में thirty word minimum, thirty word का आपको कम से कम देना होता है आंसर, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि थर्टी वर्ड में ही दो, आप पच्चीस छब्बीस वर्ड में दे सकते हो, आप थर्टी फाइव वर्ड तक जा सकते हो, मतलब पाँच छः वर्ड ऊपर नीचे हो सकता है। ये ध्यान रखिए कि अगर आपके कॉप आपके पास अगर शॉर्ट स्टोरी की सॉरी शॉर्ट क्वेश्चन आप लिख रहे हो तो आप कम से कम चार लाइन या साढ़े चार लाइन का आंसर लिखो। चार लाइन बहुत अच्छी बात है, साढ़े चार लाइन भी चल जाएगा अगर अगर आपको आंसर थोड़ा लंबा लिखना है तो ठीक। पाँच लाइन से ऊपर कभी आंसर मत लिखिएगा शॉर्ट वाला, और चार लाइन आइडियल होता है, साढ़े तीन भी आइडियल होगा, साढ़े तीन, तीन, तीन से चार तक की लाइन अगर आप लिखते हो कोई आपका शॉर्ट आंसर है, तीन लाइन का भी चल जाएगा, चार लाइन का भी चल जाएगा। उससे ऊपर लिखोगे तो आप एक तरीके से ज़्यादा आंसर लिख रहे हो, तो कोशिश करिए उसके अंदर आंसर हो जाए। लिखा है the narrator grandfather, हो सकता है वो बड़ा भी हो जाए, ऐसा नहीं कि साढ़े चार लाइन में हो जाएगा तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। अगर आपको लगता है कि साढ़े चार लाइन लिखना मजबूरी है, अगर कुछ छूट गया, अगर मैंने कुछ लाइन काटा तो उसका अर्थ बदल जाएगा या उसका अर्थ कम हो जाएगा, तो आप पूरा लिखिए, आपको पूरा नंबर मिलेगा। आप दो लाइन से लेकर तीन लाइन चार लाइन तक के आंसर लिख सकते हो, साढ़े चार तक के लाइन का भी आंसर लिख सकते हो, या पाँच भी लिख सकते हो, लेकिन ध्यान दीजिएगा पाँच पे टीचर जान जाता है कि आपने थोड़ा बढ़ा के लिखा है। चलिए तो अब हम बात करते हैं इस वीडियो की। लिखा है the narrator narrator's grandfather appeared hundred year old. जो नरेटर अर्थात जो जो नरेट कर रहे हैं, जो व्याख्यान कर रहे हैं, जो बता रहे हैं, उन उनके जो दादा थे वो प्रतीत हो रहे थे जैसे कि वो सौ साल के हो गए हों। And did not look the sort of person who would have a wife और चिल्ड्रन, और वो ऐसे प्रतीत नहीं हो रहे थे, ऐसे व्यक्ति नहीं प्रतीत हो रहे थे। सॉर्ट ऑफ the person मतलब ऐसे व्यक्ति प्रतीत नहीं हो रहे थे जिनके पास बच्चे और बीवी हों। And could have lots and lots of children, और उनको सिर्फ सिर्फ और सिर्फ ढेर सारे ढेर सारे क्या होंगे, उनके ग्रैंड चिल्ड्रन, पोते पोतियाँ होंगी। तो ये आ, ऐसा नरेटर को लग रहा था जब उन्होंने पोर्ट्रेट देखा था अपने दादाजी का, जब उन्होंने चित्र देखा अपने दादाजी का।
चलते हैं second question, describe the happiest hour half hour of the day for the grandmother. वो जो आधा घंटा दादी माँ के लिए कौन सा था उसको डिस्क्राइब करें, उसको बताइए। तो ये आप थोड़ा अपने हिसाब से बता सकते हो, मैंने अपने हिसाब से बताने की कोशिश की है। The happiest half hour of the day was the grandmother for the grandmother, माँ दादी माँ के लिए जो सबसे खुशनुमा आधा घंटा होता था, वॉज that, वो यह था कि when she used to sit on the veranda, जब वो बरामदे पर बैठती थी, मतलब बरामदा बरामदा में बैठती थी कह सकते हो आप, तो आप इन भी लगा सकते हो, सिट इन the बरामदा भी बोल सकते हो। And used to feed the sparrows in the country yard, और वो आंगन में जब अपने स्पैरोज को, चिड़ियों को जब वो फीड मतलब यहाँ जब वो दाने देती थी खाने के लिए, तो उनके लिए सबसे खुशनुमा आधा घंटा वही होता था। ठीक, ये आंसर हो सकता है। इसको आप अपने हिसाब से थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हो। और याद रखिएगा, ज़रूरी नहीं है कि एग्जैक्ट आप वर्ड टू वर्ड मेरा वाला ही छाप दो। अगर आपको लगता है कि आप आपको भी आंसर इसका आ रहा है तो अपने आप से लिखिए। अगर आपको डाउट है कि हो सकता है कि टेंस गड़बड़ हो तो आप मुझसे क्रॉस चेक करवा सकते हो कमेंट बॉक्स में जाकर कि सर ये वाला आंसर सही है, तो मैं बता दूंगा हाँ ये आंसर भी हो सकता है। चलिए देखते हैं third question, how did the narrator and the grandmother became good friends. कैसे नरेटर मतलब जो लेखक हैं और जो जो वक्ता है मतलब जो कह रहे हैं, तो हमको लेखक ही मान रहे हैं, तो जो लेखक है और जो दादी माँ है वो कैसे अच्छे दोस्त बने। देखिए तो सिंपल है, जब उनके माता पिता उन्हें छोड़कर गांव जाते हैं तो साथ में रहते हैं, साथ में उठते बैठते हैं, साथ में हर जगह जानते हैं जाते हैं, तो इसलिए वो दोस्त बन जाते हैं। इसलिए मैं इसको थोड़ा डिटेल लिखा है, आप चाहो तो एक दो वर्ड अगर आपको लगता है इंपॉर्टेंट नहीं है तो आप उसको हटा सकते हो, लेकिन ध्यान दीजिएगा मीनिंग्स बदलना नहीं चाहिए। The narrator and the grandmother became, past indefinite में क्वेश्चन पूछा है इसलिए आंसर भी हम पास्ट इंडेफिनिट में देंगे। The narrator and the grandmother became good friends while living together in the village where his grandmother used to wake up him wake him up. तो वो लोग जो नरेटर और ग्रैंडमदर माता दोस्त बन गए। कब दोस्त बन गए? जब, वाइल मतलब जब वो साथ में रह रहे थे गांव में, जहाँ, वेयर मतलब जहाँ जो दादी माँ थी उसकी, वो क्या कर रही थी, उन्हें उठाती थी, उठाया करती थी, गेट हिम रेडी और उन्हें तैयार करती थी, and went to school और temple and came back together. वो उनके साथ स्कूल जाती थी, मतलब स्कूल पढ़ने नहीं जाती थी लेकिन स्कूल तक जाती थी और मंदिर भी जाती थी, और जब वापस दोनों लोग आते थे तो दोनों साथ में ही वापस आते थे। तो इस तरीके से उनके अंदर बॉन्डिंग अच्छी हो गई। मैं ये लिखा नहीं, अगर आप चाहते हो उसको लॉन्ग में लिख सकते हो कि इस तरह उनकी बॉन्डिंग अच्छी हुई और बॉन्डिंग होने के कारण क्या हुआ, वो साथ में रहते भी थे, तो इसी कारण उनकी जो बॉन्डिंग है वो बढ़ती गई और वो अच्छे दोस्त बन गए। ये आप ये लॉन्ग क्वेश्चन में लिख सकते हो। ठीक, मैं यहाँ पे नहीं बता रहा हूँ आपको, लॉन्ग क्वेश्चन आएगा फ्यूचर में जब मैं वीडियो डालूंगा तो वहाँ बता दूंगा आपको।
फिर फोर्थ क्वेश्चन है, why could the grandmother not walk straight. जो दादी माँ थी वो सीधा क्यों नहीं चल सकती थी? तो इसका नॉर्मली आंसर हमें पता है, दादी माँ बूढ़ी हो गई थी इसीलिए वो नहीं चल सकती थी। तो इसको थोड़ा और अच्छे तरीके से लिखने के लिए मैंने ये आंसर लिखा है, the grandmother could not walk straight. दादी माँ था वो सीधा नहीं जा सकती थी because क्योंकि she had always been short, क्योंकि वो पहले से ही छोटी थी, फैट थोड़ी मोटी थी, एंड स्लाइटली ब्लेंड बेंट और थोड़ी सी झुकी हुई, ब्लेंड स्लाइटली ब्लेंड मतलब थोड़ी सी झुकी हुई, थोड़ी सी वो झुकी हुई थी जैसे बूढ़े लोग झुके रहते हैं वैसे। And also she was terribly old, वो बूढ़ी बहुत बूढ़ी बहुत मतलब बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो गई थी। And too old to walk straight, और वो इतनी बूढ़ी हो गई थी कि वो सीधा नहीं चल सकती थी। याद रखिएगा जब कभी भी ऐसे वर्ड आ जाए too old to walk, too young to run, ऐसे कभी कभी आ जाए तो ये याद रखिएगा जो टी ओ ओ लिखा हुआ है वो नेगेटिव वर्ड होता है, उसका यूज हम नेगेटिव सेंस में करते हैं या पॉजिटिव में, लेकिन यहाँ नेगेटिव सेंस में यूज़ हुआ है जिसका मतलब है कि वो कुछ ज़्यादा ही बूढ़ी हैं सीधा चलने के लिए, अर्थात वो सीधा नहीं चल सकती थी, ये इसका अर्थ है। क्लियर हो गया। Fifth question, how did the grandmother spend her time when the narrator went to the university. तो जो ग्रैंड मदर है वो अपना समय कैसे उन्होंने बिताती थी जब लिखा है when the narrator went to the university, जब वो नरेटर था, जब मतलब जो लेखक है वो जब वो यूनिवर्सिटी गए यानी जब बाहर गए, ठीक, यूनिवर्सिटी कहाँ गए, बाहर गए थे ना, याद करिए, तो वो क्या किए। चलिए, when the narrator went to the university, जब वो यूनिवर्सिटी में पढ़ने गए, कॉलेज पढ़ने गए, his grandmother used to spend her time, जो उसकी उनके दादी माँ थी वो बिताया करती थी। देखिए यूज टू का यूज़ करते हैं पास्ट टेंस के लिए, जब कभी कोई पास्ट टेंस में कोई चीज़ कोई चीज़ आदी हो, वो बार बार करता हो, है ना, तो उसके लिए हम यूज टू लगाते थे। इसका हिंदी आता है किया करता था, किया करती थी, ऐसे। तो his grandmother used to spend her time, तो उसकी दादी माँ थी वो समय व्यक्त किया करती थी। और यूज टू के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी स्पेंड वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होता है, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखा हुआ है her time while praying her beads all the time. और यहाँ जो वाइल का मतलब है उसका मतलब है आ, मतलब कि जब वो प्रेयर कर रही होती थी हमेशा, तो वो जबकि वो प्रेयर करती रहती थी तो उनका समय कैसे बीतता था, उनका समय बीतता था हमेशा प्रेयर करने से, हमें प्रार्थना करने से। हर बीड्स, बीड्स मतलब होते हैं मा, वो माला, जो माला का वो होता है गोल गोल उसको बोलते हैं, तो माले का माला को बार बार वो लेकर अपने साथ वो प्रे करती रहती। बीड्स मतलब एक और मतलब होता है कि बार बार एक ही भजन को भी हम बीड्स कहते हैं, तो वो हमेशा उसकी प्रेइंग करते रहते थे ऑल the time, हमेशा। And in the in afternoon, और दोपहर को she used to feed the sparrows, और वो दोपहर को क्या करती थी, क्या किया करती थी वो स्पैरोज को मतलब चिड़ियों को बोल सकते हैं या गौरैया को, वो चिड़ियों को फीड करती थी, यानी कि उनको कुछ देती थी, दाना दे देती थी, कुछ भी देती थी उनको, ठीक। फीड मतलब होता है किसी को पालन पोषण करना, लेकिन यहाँ पालन पोषण का मतलब नहीं है, यहाँ मतलब है बस बस खाने से, कि उन्हें खाने को देती थी, मान लो चने देती थी, दाने देती थी, रोटी के टुकड़े देती थी, तो ये सब वो देती थी। Which was the happiest moment of the day for her, जो उनके लिए सबसे खुशनुमा मोमेंट था उनके लिए, ठीक। तो ये है आपका आंसर। आपको मैं एक बार बता दूं, देखिए यहाँ पे आप ध्यान से देखोगे कि यहाँ पे third question, second question, second question में भी मैंने ये बात रिपीट की है, ये पूछा है कि सबसे हैप्पीएस्ट मोमेंट उनका क्या था आधे घंटे का, वही यहाँ पे पांचवें वाले में भी आंसर आपको मिला हुआ है। लास्ट के लाइन को मैंने इसीलिए इसको ऐड करके लिखा है। तो आपको ये अगर वीडियो समझ में आया है तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें। और क्योंकि नेक्स्ट कुछ ही दिनों में नए नए चीज़ें आती रहेंगी। जल्द ही मैं ग्रामर से रिलेटेड एक नया सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ, उसमें पूरा आपके जो बुक पढ़ते हो आप बुक वाला ही मैं ग्रामर स्टार्ट करूँगा और पूरा शुरू से पहले चैप्टर से स्टार्ट करूँगा। जल्दी जल्दी हर तीन चार दिन एक हफ्ते के बीच में एक एक वीडियो डालता रहूँगा और आपको पूरा डिटेल में समझाने की कोशिश करूँगा। तो अगर वो आप चाहते हो कि आप वो वीडियो मैं डालूँ, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि मैं वीडियो डालूँ। अगर हाँ तो बोलिए yes put video of grammar, या सिंपल लिखिए ग्रामर यस, ऐसे भी लिख सकते हो वैसे। तो इसी के साथ हम वीडियो का एंड कर रहे हैं। आपने वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching this video.